10-12 पास आउट हुए इस्टूडेंट के लिए इस वक्त एक बड़ी खुश्खबरी शामने आ रही है तो जैसे की बैंकिंग भर्ती बोर्ड, रेवे भर्ती बोर्ड, कर्मचारी चैन आयोग, इनके लावत 36 गर्व्यापंग जैसे एक्जाम की तयारी कर रहे दी जाएगी और ये कोचिंग राज्य के अनुसूची जाती अनुसूची जन जाती तथा अन्य पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए होगी आदिवासी विकास विभाग की ओर से बताया गया कि नए सत्र के विद्यार्थियों के प्रसिक्षण हेतू 100 सिट नि सुरक्षित है तथा वर्गवार 33% महिलाओ के लिए सुरक्षित रहती है तो इसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन है और डाकुमेंट्स है वो भी हम आपको इस वीडियो में पूरे डिटेल में बताने वाले हैं इसके पहले यदि आप हमारी चैनल सीजी 36 न्यूज पर नहीं हो या फिर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तो चैनल सीजी 36 न्यूज को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ओन चरूर करे ताकि आपको ऐसे ही डेली के नई जानकारी मिलती रहे ओके तो चले वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो ऐसे बच्चों को कोच योजना का लाब मिलेगा जो हाई स्कूल हायर सेकेंडरी पास हो नियूंतम आयू 20 वर्स एवं अधिकतम आयू 30 वर्स होनी चाहिए 36 राज के सक्षम अधिकारी द्वारा जारी इस्थाई जाती प्रमान पत्र हो पालक अभिभावक की आई 3 लाग से अधिक नहीं होनी चाह ना होगा इनके अलावा विद्यार्थी को अपना आविदन 15 अप्रेल तक सभी डाक्यूमेंट्स के साथ जैसे हाई स्कूल हायर सेकेंडरी का प्रमान पत्र छाय प्रती आय प्रमान पत्र निवास प्रमान पत्र जाती प्रमान पत्र इनके अलावा अधार काड की छाय प्र पुरान आयुपत आदिमजाती कालला और और जाहयक आदिवासी विकास राइपूर कलेर परिश्रम क्रमांक नमबर 41 में आविदन जमा कर शक्ती हैं. फिलाल इस वीडियो में इटना ही तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें साथ ही अगर आपको इससे जुड़ी कोई भी डाउट हो तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में चुरूर पूछेगा ओके मिलते हैं और अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में